Students, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। और आज हम लोग बात करने वाले हैं आपकी worksheet no 30 के बारे में, Social science class 8 की। और आज की डेट क्या है, 24/11/2021। यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। इस worksheet को स्टार्ट करने से पहले बता दूँ कि लास्ट वीक के विनर का अनाउंसमेंट हमने कर दिया। अगर आप भी कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करके विन होना चाहते हो बहुत सारे प्राइसेस को, वीडियो को कर लो लाइक, चैनल को कर लो subscribe, फुल वीडियो को वॉच करते हुए कमेंट जरूर करना, साथ ही साथ इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करना। एक बात और याद रखना, राइटिंग कंपटीशन के लिए कमेंट में बताना, हम आपको लिंक देंगे जहां से आप क्या हो जाओगे, ज्वाइन हो जाओगे। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया। Making of national movement 1817 to 1945। इसके बाद देखिए इसमें क्या बताया गया है, the emergency of nationalism. Through that the previous worksheet we are well aware that revolt of 1857 thought started by sepoys, यानी सिपाहियों के द्वारा 1857 में जो विद्रोह चालू किया गया था, अब वो क्या है, सोसाइटीज़ के एक्शंस सेक्शंस में भी आ गया था, यानी सामाजिक लोगों के या सामान्य लोगों के बीच में भी आ चुका था। Now they become the aware British are controlling to resource of India and leave the of Indian peoples. कहने का मतलब ये है, अब भारतीय लोग ये बात समझने लग गए थे कि ब्रिटिश क्या कर रहे थे, भारतीय संसाधनों का प्रयोग कर रहे थे, उस पर कंट्रोल कर रहे थे और भारतीय लोगों के ऊपर हुकूमत कर रहे थे until the control was end. ठीक है, और अब इस कंट्रोल को ख़त्म ही करना पड़ेगा अगर इंडियंस का क्या है इस पर जोर होना चाहिए। तो the consequence being cleared stated by started by political associations formed in 1817s and 80s. Some of them were, पहला देखिए एसोसिएशन का नेम यहाँ ईयर और फाउंडर नेम यहाँ पर दिया गया है। तो देखिए पूना सार्वजनिक सभा 1870 में महादेव गोविंद के द्वारा स्टार्ट करेगी। इंडियन एसोसिएशन 1876 में, ठीक है, सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा। मद्रास, ठीक है, महाजन सभा जो है 1884 में जी सुब्रमण्यम अय्यर के द्वारा और आनंद चरलू के द्वारा स्टार्ट की गई। मुंबई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन 1885 में जो है मेहता जी के द्वारा स्टार्ट करी गई। और इंडियन नेशनल कांग्रेस 1885 में एओ होम के द्वारा स्टार्ट किया गया। इसके बाद through any way of association functionations is specified part of the country, but there are goal were set for all people of India. They believe that the Indian people should empowered to take the discussion regarding their affairs with thought the dissatisfaction with British ruler and insatisfied in 1870s and 80s due to some harsh laws.
तो कुछ लॉज पास हुए, कुछ एक्ट पास हुए। एक जैसे हो गया द आर्म्स एक्ट, इसमें क्या करा गया, ये 1878 में जो है पास हुआ था बच्चों, और इसमें इंडियंस को जो है आर्म्स रखने का अधिकार नहीं था। वर्निकुलर प्रेस एक्ट 1878 में ये भी चालू हुआ और इसने भी अलाउड नहीं करा इंडियन गवर्न, इंडियन जो न्यूज़पेपर्स थे, हिंदी भाषी न्यूज़पेपर जिन्हें हम बोलते हैं, उनको ब्रिटिश के अगेंस्ट में कुछ भी नहीं बोलना था। अगर वो बोलेंगे तो वो क्या है, आ, मतलब क्लोज्ड कर दिए जाएंगे, ऐसा कहा गया। इसके बाद अल्बर्ट बिल 1883 में जो है चालू किया गया, ठीक है। ये बिल आया, इसमें यूरोपियंस और इंडियन जज जो हैं वो इंडियंस को ही क्या करेंगे, यूरोपियन और ब्रिटिश जज जो हैं इंडियन पर्सन्स को जज करेंगे, ठीक है, वगैरह वगैरह। ये उनके अगेंस्ट में था, इस वजह से इसे क्या है वापस ले लिया गया था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया, ठीक है। यहाँ पर दिया गया पहली activity, with the help of our teacher and grandfather, ठीक है, या पेरेंट्स गैदर इंफॉर्मेशन, ठीक है, किसी से भी इंफॉर्मेशन लेना है नेशनलिज्म एसोसिएशन की वजह से, प्री इंडिपेंडेंट योर चॉइस, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर मैं लिखकर दिखाता हूँ। तो बच्चों इसका आंसर आप लिख लीजिए, vernacular press act seven nine eighteen seventy eight by Victory Lytton, I had, ठीक है, ही हैड, यहाँ कर देना, he had passed this act put a control on all newspapers published in Indian language, but act do not apply in newspaper in English language. As result of Indian strong oppose the act. इसे एक्टिविटी के रूप में लिख लेना। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। दूसरा क्वेश्चन क्या है, who did the vernacular press act affect Indian, ठीक है। तो इसका आंसर चलिए मैं आपको लिखवाता हूँ। सॉरी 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 बेटा, आपको अभी पहले क्वेश्चन का आंसर। तो पहला क्वेश्चन आपका क्या है, what do you understand by the word Sarvajanik in Poona Sarvajanik Sabha. तो चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। तो बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा, सार्वजनिक इन पूना सार्वजनिक सभा, सार्वजनिक इन पूना सार्वजनिक सभा act as intermediary between the government of India and the people. चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो बेटा अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न है how did the vernacular press act affect the Indians. चलिए इसका आंसर मैं आपको लिखकर दिखाता हूँ। तो बेटा इसका आंसर क्या हो जाएगा, vernacular press act 1878 by the Victory Lions I he, यहाँ क्या हो जाएगा बेटा, he had passed this act put the control of on the newspaper published in language, but this act did not applied to publish in English as result in strong oppose this act. चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या होगा। तो बच्चों अगला प्रश्न क्या है, what Was Ilbert Bill, why was it withdrawn? चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर बेटा आप क्या लिख लेना, इसका आंसर इसका पॉइंट नंबर 1 और 2 मिलाकर आंसर नंबर 3 लिख देना। अगला प्रश्न क्या है बेटा, अगला प्रश्न है in your opinion which of the following act impact in Indian most, ठीक है, एंड रीज़न, ठीक है, सपोर्ट योर। चलिए इसका आंसर जो है मैं आपको लिखकर दिखाता हूँ। तो इसका आंसर बेटा लिख लीजिए, ठीक है, वर्निकुलर प्रेस एक्ट 1878 बाय, ठीक है, by Victor Lion he had passed, ठीक है, यहाँ लिखना बेटा he had passed this act put on control all the newspaper published in English language, but this act is not applied on, ठीक है, न्यूज़पेपर पब्लिश इन इंग्लिश। तो ये क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर हो जाएगा। इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो बेटा आपका जो ये worksheet है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 आपका मैंने करवा दिया। ये worksheet यही होती है समाप्त। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल subscribe करना, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना। धन्यवाद बच्चों।